जय हिंद साथियों, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel competitive and crack में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपना साथ दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका साथ और विश्वास ही है जो मैं और लोगों तक पहुंचने में हमारी मदद करेगा। तो हमारी मदद जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वेल, ये हो गई प्रमोशन की बात, अब करते हैं मुद्दे की बात। आशा करता हूं कि आप हमारी इससे पहले वाली वीडियो देख लिए होंगे, जिसमें हमने आपको बताया था कि लेखपाल भर्ती में जो है लगभग पंद्रह हज़ार जो बच्चे हैं ये संदिग्ध हैं, और ये जो रिपोर्ट है पंद्रह हज़ार की ये एसटीएफ ने भेजी है, और एसटीएफ ने जो रिपोर्ट है ये आयोग को भेजी है। हालांकि पेपर में साफ साफ लिखा हुआ था कि आयोग जो है इस पर कोई ठोस कार्रवाई नहीं कर रहा है, ठीक है। तो मैं ऐसा आशा करता हूँ कि आयोग इस पर ठोस कार्रवाई जरूर करेगा। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि क्या जो इस चीटिंग के जो मामला आ रहा है ये तभी शुरुआत हो गया था जब पंद्रह गुना बच्चों को न लेके तीस गुना बच्चों को ले लिया गया था। जैसा कि पहले बताया गया था, नोटिस में भी लिखा हुआ था कि पंद्रह गुना बच्चों को लिया जाएगा, लेकिन लिया गया था तीस गुना बच्चों को। साथ ही साथ हम चर्चा करेंगे कि क्या सच में जो पंद्रह हज़ार बच्चे हैं इन्होंने चीटिंग की हुई है, और क्या इसमें पॉजिटिव न्यूज़ है, क्या इसमें निगेटिव न्यूज़ है। पॉजिटिव न्यूज़ जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जिनके 82 marks हैं, 85 marks हैं, वे पर्सनल मैसेज कर रहे हैं कि सर मेरे इतने marks हैं लेकिन नहीं लग रहा है कि मेरा सिलेक्शन होगा, क्योंकि पंद्रह हज़ार जो मामला आ रहा है वो कि चीटिंग का और जो सीट है वो आठ हज़ार ही है, तो मेन कंपटीशन तो इन पंद्रह हज़ार चीटिंग करने वाले बच्चों में ही है। वेल, हम सबसे पहले देखते हैं कि क्या शॉर्टलिस्ट किया गया बच्चा जो पंद्रह गुना से न करके तीस गुना किया गया था, वहाँ से ही चीटिंग की शुरुआत हो गई थी। जैसा कि आप जानते हैं लेखपाल के एग्जाम में लगभग आपका आठ हज़ार सीटें हैं, और अगर पंद्रह गुना बच्चों को लिया गया होता तो ये जो बैठता है आपका एक लाख बीस हज़ार, मगर जो लिस्ट आई हुई थी उस लिस्ट के हिसाब से लगभग तीस गुना बच्चों को लिया गया था, क्योंकि जो बच्चों अभ्यर्थियों की संख्या थी वो आपकी थी दो लाख चालीस हज़ार के आसपास, और जो एग्ज़ाम दिए हुए थे आपके एग्ज़ाम दिए हैं लगभग दो लाख पच्चीस बीस हज़ार के आसपास एग्ज़ाम दिए हुए हैं, ठीक है। तो अगर केवल पंद्रह गुना बच्चों को लिया गया होता तो यहाँ पे वही बच्चा आता जिसका पेट में बहुत ही अच्छा परसेंटाइल होता, बहुत ही अच्छा marks होता, लगभग सत्तर के आसपास ही आपका cut off बन गया होता, और इस यही बच्चे केवल जाके मेंस देते। और ये सत्तर नंबर वाले जो बच्चे हैं ये बेहद ही मेहनती बच्चे होते हैं, इन इन्होंने इनके इनको खुद के ऊपर विश्वास होता कि हाँ ये मेंस अपने बूते निकाल लेते, और ये बच्चे कभी चीटिंग नहीं करते। आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप भी एक मेहनती स्टूडेंट ही होंगे, मैं मुझे इसका विश्वास है, और मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई भी एक बच्चा होगा जो चीटिंग के पक्ष में होगा, वो कभी चीटिंग करने नहीं जाएगा, वो अपने खुद के बूथ में नौकरी ले लेगा। लेकिन जब तीस गुना बच्चों को ले लिया गया तो cut off जो है आपका तिरसठ सॉरी चौंसठ पैंसठ नंबर के आसपास आ गया, और इसमें वे बच्चे भी आ गए जो चीटिंग करके आए हुए थे। हालांकि मैं आपको अवगत करा दूं कि मेरा ऐसा तात्पर्य बिल्कुल नहीं है कि चौंसठ पैंसठ marks पाने वाले सभी बच्चे जो हैं चीटिंग किए हुए थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत से बच्चे हैं जिन्होंने बहुत ही मेहनत करके ऐसे नंबर्स लाए हुए थे। मेरा यहाँ केवल उन्हीं बच्चों से है जो चीटिंग करके इतने नंबर आए हुए थे, और इनको टारगेट करने के लिए ये बच्चे जो चीटिंग करके चौंसठ परसेंट लाए हुए थे, इनको टारगेट करने के लिए तीस गुना बच्चों को न लेके सॉरी पंद्रह गुना बच्चों को न लेके तीस गुना बच्चों को लिया गया था। आयोग ने ऐसा क्यों किया, इसके ऊपर कोई क्लियरिफाई नहीं आया हुआ था।
तो चलिए, तो हो सकता है कि यहीं से जो है आपकी चीटिंग की शुरुआत हो गई हो। अब हम देखते हैं कि क्या पॉजिटिव न्यूज़ है। तो आपको बता दूं कि पेपर में जो लिखा हुआ था कि पंद्रह हज़ार जो संदिग्ध बच्चे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि पंद्रह हज़ार बच्चे सभी चीटर नहीं हैं, क्योंकि इन्हें संदिग्ध माना गया है। और संदिग्ध क्यों माना गया है? क्योंकि संदिग्ध जो है हमेशा ज़्यादा लोगों को मान लिया जाता है। और पेपर आपका साफ साफ लिखा हुआ था कि एक जैसे सेट की वजह से सेंधमारी हुई है। तो हो सकता है कि एसटीएफ ने जितने लोगों का एक जैसा सेट हो या फिर एक स्कूल हो, उन लोगों को संदिग्ध की श्रेणी मान लिया है। यहाँ पे पूरा जो दारोमदार है वो आयोग के ऊपर है। आयोग को जो है एसटीएफ का साथ देना चाहिए और चेक करना चाहिए कि इसमें से कितने बच्चों ने चीटिंग की हुई है, कितनों ने नहीं की हुई है, क्योंकि ये चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। और जो चीटिंग किए हुए हैं उनके ऊपर कार्रवाई करना भी बहुत बहुत ही ज़रूरी है। हो सकता है या चीटिंग करने वाले केवल एक हज़ार ही हों या फिर पाँच सौ ही हों या फिर पंद्रह सौ ही हों या फिर सात हज़ार हों, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि इसके बारे में कोई नहीं जानता। ये जब जाँच होगी तभी पता चलेगी। तो आपको निराश नहीं होना है, अभी भी आशाएँ हैं। हो सकता है कि चीटिंग ना हुआ हो, केवल संदिग्ध ही, ही हुए हों, और हो सकता है कि चीटिंग हुआ हो। तो आपको एक साथ रहना है, एकजुट रहना है, और एक एकजुट रहना है तभी आप कुछ कर सकते हैं, अकेले आप कुछ नहीं कर सकते। अब हम चर्चा करेंगे कि क्या आपकी आगे की राह हो सकती है, क्या आपको आगे करना चाहिए। तो आगे सबसे पहले आपको एकजुट होना चाहिए और एकजुट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पर आप एक साथ रहेंगे। और इस इसके साथ साथ आपको जो दूसरा काम करना चाहिए वो भी पूरा फोकस जो है पीईटी का जो एग्जाम होने वाला है उस पर करना चाहिए। पी पीईटी का जो एग्जाम है पेट का, ये आपका पंद्रह सोलह अक्टूबर को है। तो आपका जो विद्यार्थी धर्म है उसको निभाइए और अभी स्टडी कीजिए। इन सब बातों को थोड़ा इग्नोर कीजिए और जो आपके पंद्रह दिन बचे हुए हैं, पंद्रह सोलह दिन, उसको ध्यान लगा के पेट की तैयारी कीजिए और इसमें एक अच्छा परसेंटेज लेकर आइए ताकि आप अच्छे जो जो भी आने वाली जॉब्स हैं उस पर अप्लाई कर सकें। ठीक है, जैसे आपका लोअर पीसेस भी आने वाला है, इसको भी आप दे सकें। हालांकि आपका मनोबल तो टूट गया होगा जिस तरह से हमारी स्टेट के एग्जाम्स में धांधली हो रही है। हालांकि आप इसको ज़रूर फोकस कीजिए। आप इसके लिए हम, हमारी भी वीडियोस दे सकते हैं, जिस सब कुछ वीडियोज़ आपका चैनल पर अपलोड है। और आप जो है इस pet exam के अतिरिक्त स्टेट एग्जाम को थोड़ा छोड़ के सेंट्रल एग्जाम की तरफ जाइए, क्योंकि सेंट्रल एग्जाम जो है ये जो है साफ साफ होती हैं और सीधी सीधी होती हैं। आप सीजल देखिए, सीजल का फॉर्म भरा जा रहा है, जरूर भरिए। सी पी ओ साई भरे हो तो उसको टारगेट कीजिए, सी एच एस एल भरिए। और अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आप S S C G D भी दे सकते हैं, S S C G D भी दे सकते हैं, ठीक है। और S S C G D में आपको लगता है कि आप फील्ड वर्क नहीं, नहीं कर सकते हैं तो आपका इस, इस समय सी I S F का भी एक, एक पोस्ट आया हुआ है, उसको भी भर सकते हैं। उसमें आपको ड्यूटी जो है ऑफिस में, ऑफिस में मिलेगी। इसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप इसको टारगेट कीजिए। इस स्टेट एग्जाम से भी आप बाहर निकलिए, क्योंकि अगर आप केवल एक एग्जाम के पीछे पड़े रहेंगे तो नौकरी पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि एक भर्ती होने में कितना टाइम लग रही है। इससे पहले आपका वीडियो का जो एग्ज़ाम है, यूपीएसआई का जो एग्ज़ाम है, ये सब भी अभी शिकार हैं धांधली की ही। वीडियो का एग्ज़ाम तो आपका कैंसिल हो गया था, इसका री एग्ज़ाम होने वाला है। और वीडियो की राय पे आपका ये लेखपाल का भी चला है, क्योंकि वीडियो में भी साफ साफ कहा गया था कि दो हज़ार में से जो तेरह सौ बच्चे हैं ये चीटिंग किए हुए हैं। और लेखपाल में भी आपका सामने आ गया कि लगभग पंद्रह हज़ार जो बच्चे हैं ये चीटिंग किए हुए हैं। तो इसकी जो राह है ये वीडियो की तरफ ही जा रही है। हालांकि ये साफ साफ भर्ती क्लियर हो जाए तो अच्छा ही है, क्योंकि इससे बच्चे को खुशी मिलेगी और कुछ नहीं होगा, ठीक है।
वेल, इसी के साथ हम वीडियो को समाप्त करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।